अप्रेल के मद्ध में चत्रग्रही योग का निर्माण होने जा रहा है यह योग शुक्र बुद्ध मंगल एवं राहू की यूति से बनेगा जिससे कुछ रासियों के धन संपत्ती उन्नती एवं सफलता के मार्क खुलेंगे इसके साथ ही इन लोगों को नौकरी में प्रोमो भेवा चत्रग्रही योग बनने जा रहा है यह धन एश्वर के दाता सुप्र है और जुट्धी के दाता भुद्ध के साथ मंंगल और सुती होने जा रही है उस ुतु के कारण यह आप्रेल के दिन शुक्र मंगल बुद्ध राहू यह 4 ग्रह जो हैं एक रासि मीन रासि मे तो इन चार ग्रहों के मीन राती में विराजमान होने से चतुर ग्रही योग बनने जा रहा है थानक है बहुत लंबा योग नहीं है लगवल दो-धाई दिन तक यह यह योग बनेगा लेकिन दो-धाई दिन में भी यह कुछ रासियों को विशेश लाव दे जाएगा क्योंकि 25 तारिक को शुक्र मीन रासी से मेश रासी में प्रवेश कर जाएंगे जिसके कारण सुख्र के यहटने के कारण यह या योग यहां वर स्क्री ग्रही योग परिवर्टित हो जाएगा तो हम बाद कर रहे हैं चटुर ग्रही योग का अप्रेल में कुछ दिन के लिए, चट प्रमोशन और इंडूमेंट के दि के लिए नवम-भाव में अर्थार भाव-फवाव में बनने जा रहा है तो इन तीन रासी के जात्तों को यह विशेश लाव होता दिखाई दे रहा है तन संपत्ती में बद्धी होगी, राजी की कार्यों में बद्धी होगी राजनितिक शेत्र में सफलता की प्राप्ती होगी, प्यापार वहुसाय में सफलता की प्राप्ती होगी नोपली कर रहे जातकों को प्रोमोशन इंक्रिमेंट के योग हैं व्यापार व्यावसाय कर रहे जातकों को व्यापार व्यावसाय में ब्रत्वी लाव के योग रहेंगे पारिवारिक एवं बेवाहिवी जीवन इनका सुकमे रहेगा जो परिक्षारती जो मिध्यारती प्रतियोगी परिक्षाएं दे रहे हैं इनको सफंता ही प्राप्ति होगी और इन जात्यों को सुब यात्रा के तिर्ध यात्रा के मंगलमई यात्रा के भी योग रहेंगे